हेलो फ्रेंड्स, आज हम बहुत ही टेस्टी सा नाश्ता बनाएंगे, जिसको आज हम एक आलू से बनाकर तैयार करेंगे। बच्चों का सुबह का टिफ़िन हो या हो सुबह का नाश्ता या फिर सुबह खाना बनाने का मन ना हो, तब आप इस नाश्ते को बनाकर जल्दी से तैयार कर सकते हो। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए यहाँ पर मैंने आलू लिया है और इसको मैंने छील लिया है और इसको मैंने पानी में डाल दिया है, क्योंकि आलू जो है छीलने के बाद में काला पड़ जाता है, तो पानी में डालने से ये काला नहीं पड़ेगा। उसके बाद हमें जो है आलू को इस तरह से जो है कद्दूकस कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने पानी में ही कद्दूकस करके इस आलू को डाला है, जिससे कि आलू के जो भी बच्चे हैं वो काले नहीं पड़ेंगे और पानी में जो है डले रहेंगे तो वो काले नहीं पड़ते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए मैंने आलू को जो है कद्दूकस कर लिया है और अब हमें इसको जो है तीन चार बार साफ पानी से धो लेना है। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने आलू के लच्छों को जो है धोकर और मैंने इसको जो है बहुत ही टाइट निचोड़ा है। तो हमें यहाँ पर इसको टाइट सा ही निचोड़ कर लेना है। उसके बाद मैंने एक बारीक कटी हुई प्याज डाल ली है और उसके बाद बारीक कटा हुआ हरा धनिया इसमें डाल दिया है। अब हम यहाँ पर इसमें जो है कुछ मसाले ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर ज़्यादा मसाले हम इसमें यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि बच्चों के लंच के लिए बना रहे हैं। आधा चम्मच से भी कम मैंने इसमें लाल मिर्च पाउडर डाला है और थोड़ा सा मैंने यहाँ पर चाट मसाला डाला है। इन दोनों को अच्छी तरह से हमें मिक्स कर लेना है। आप चाहो तो यहाँ पर इसमें थोड़ा सा नमक भी डाल सकते हो, पर मैंने यहाँ पर नमक ऐड इसमें नहीं किया है, क्योंकि इसमें अगर आप नमक नहीं डालते हो तब भी ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो उसके बाद मैंने एक कटोरी यहाँ पर गेहूं का आटा लिया है, आप अपने हिसाब से यहाँ पर ले सकते हो। आधा चम्मच मैंने अजवाइन डाली है और इसमें आधा चम्मच ही हम यहाँ पर इसमें नमक डाल देंगे। नमक डालने के बाद हमें जो है इसमें एक चम्मच ऑयल डाल देना है। ऑयल की जगह पर आप यहाँ पर घी भी इसमें डाल सकते हो। अब हम जो है इसको अच्छी तरह से इस तरह से हमें मिक्स कर लेना है। उसके बाद हमें यहाँ पर इसमें जो है थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका आटा लगा देना है। तो यहाँ पर पानी एक साथ नहीं डालेंगे, थोड़ा-थोड़ा करके ही डालेंगे। और जैसे हम रोटी के लिए आटा लगाते हैं उसी तरह का हमें यहाँ पर इसका आटा लगाकर तैयार कर लेना है। तो ये देखिए यहाँ पर इस तरह से हम इसका जो है आटा लगाकर तैयार कर लेंगे और इसको रेस्ट के लिए पाँच मिनट के लिए रख देंगे। उसके बाद एक लोई पर मैंने सूखा आटा लगा लिया है। उसके बाद हम इसको बेल लेंगे, जैसे रोटी बेलते हैं उसी तरह से हमें इसको बेलकर तैयार कर लेना है। और इस तरह की हमें दो रोटियां बनाकर इसकी तैयार कर लेनी है।
और अब हमने जो फिलिंग बनाई थी उसको इस पर रख देना है। तो यहाँ पर हम खूब सारी सी फिलिंग इस पर रख देंगे, इससे ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो यहाँ पर आप इसको बहुत सारी भरकर इस तरह से रख लेना है और दूसरी रोटी इस पर लगाकर इसको बंद कर देना है। तो ये देखिए इस तरह से मैंने दोनों रोटियों को बंद कर दिया है। अब यहाँ पर मैंने पैन को गर्म कर लिया है और इसमें मैंने इसको डाल दिया है। एक तरफ से हम इसको जो है अच्छी तरह से सेक लेंगे और उसके बाद हम इसको जो है पलट देंगे। पहले हमें उलटते पलटते हुए इस तरह से इसको अच्छी तरह से सेक कर तैयार कर लेना है। और इस पर हमें ऑयल बिल्कुल भी नहीं लगाना है, बस इस तरह से हम दबा दबा कर पहले इसको अच्छी तरह से जो है सेक लेंगे।
और जब ये अच्छी तरह से सिक जाएगा तभी हमें जो है इस पर ऑयल लगाकर तैयार कर लेना।
एक तरफ अच्छी तरह से लगा देंगे, उसके बाद ही हम दूसरी साइड से इसको पलटेंगे। तो ये देखिए इस तरह से लगाने के बाद मैंने इसको पलट दिया है और बहुत ही बढ़िया सी दूसरी तरफ से भी सिक गई है। और अब मैं यहाँ पर इस पर जो है ऑयल लगाकर तैयार करूँगी। तो सारी जगहों पर अच्छी तरह से हमें लगा लेना है और फिर से हम जो है इसको पलट देंगे और इसको जो है सेक लेंगे। तो हम दोनों साइडों से इस तरह से इसको बढ़िया सा कलर आने तक सेकेंगे और बहुत ही बढ़िया सा ये नाश्ता जो है बनकर तैयार होगा। और जब ये अच्छी तरह से सिक जाएगा तब हम इसको जो है निकाल लेंगे। तो ये सिक कर तैयार है और बहुत ही बढ़िया सा यहाँ पर नाश्ता बनकर तैयार हुआ है। और अगर आप यहाँ पर कहें कि बॉयल आलू इसमें नहीं भरे हैं तो यहाँ पर इस तरह के जो कद्दूकस करके आलू भरते हैं, इनसे ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और बिल्कुल भी ये कच्चा नहीं रहता है। और एक बार मैं आपको इसको काट कर भी दिखा देती हूँ। और इसमें जो आलू भरे हुए हैं वो क्रंची क्रंची से खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं, बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी ज़रा सी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और अगर आप चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा।
तो मिलते हैं अच्छी सी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए take care, thanks for watching.